तो साबत आना पापड की तो रेसिपी में डाल चुकी हूँ तो आज मैं लेकर आई हूँ दूसरे पापड की रेसिपी जो की है आलो के पापड एक्चली आलो के पापड 100% में से 99% बोगों को पसंदी होते हैं मुझे भी बहुत पसंदी है आलो के पापड इसको बनाने भी मुझे बहुत मजा आता है तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं तो आज जो रेसिपी बनाने चाहरे है उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक किलो आलो यानी की पोटेटो जिसको मैंने बॉल कर लिया ह और चाही पिलिया है अप लोग देख सकते हैं थुझा सबाराई साइज में लिया है आप चैस सच यह वैसा ले सकते हैं और आपने अलू को ग्रेट करना है उसलिए मैं या पे एक ग्रेटर ले लिया नीचे बड़ा बटन ले लिया कि आलो की कुएंटिडू को जाज ही है तो अभी इसको हम ग्रेट करेंगे, तो मैं पत्ली वाली साइट से करती हूँ, थोड़ा कियरफुली करिएगा, क्योंकि हाथ कटने का फिर डर रहता है, तो हमारे सभी आलो ग्रेट होके रैड्य हो चुके हैं, बारे हैं चैस में कुछ नमक इड़ करने की, तो सबसे पहले मैं एसमें नमक एड़ करूँगी, तो यहां पर मैंने ब्ीस अधर मैं नमक लिया है, तो 1 टीस्पून हम इसमें एड़ करेंगे रना आ नमक, इसमें नमक तो दोफाप दो अब पर प्र्षेस आजाए। उसके लिए ने या पे फ्रश कऊरियनडर की लीप्सलिये यह वह अधी सब पड़ती करेंगे यह अग तक युह को mix करेंगे हम अच्छे से मिक्स करने है और मिक्स करते समय हम थोड़ा सा मैस्ट अच्छे मैश कर लिए मैंने इससे ओर मिक्स भी आ है सबी इंघ्रीडियांट cocktail vorm के संग तो आप इसकी हम चोटी चोटी बॉल्स बनाएंगे तो जित्ता बढ़ा आपको पापर बनाना होती बढ़ी आप बॉल्स सकते हैं मैं ज्यादा बढ़ा नहीं मीडियम साइज का पापर बनाने वाली हूँ तो पहले हाथों को ग्रीस करेंगे फिर से क्योंकि तेल थोड़ा वैसा होगा होगा क्योंकि अभी हमने इसको मिक्स करा है तो अच्छे से घ्रीज करेंगे और इसमें आपको बनाना अब इसका पाट ले लीजे और अभी इसको हम थोड़ा सा गोल कर लेंगे गोल करनें बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी इसमें मैं रखोंगी क्योंकि फिर छुटाने में प्रॉब्लम आईगी अगर आप ग्रीस मी करेंगे है ुटान चैसे सभी बॉल्स को बना के रेड़ी करूंगी हम है एक बड़ी इस सभी बना पे पन बरबेश और इसको जाजा है तो आप पूरista करने पहें में तो जहां आप आना बनाते जाएं मैं के ंरे ड्रांके seven ग्रीश कर लिया तो आप इसके उपर हम अपी ने लोई रखेंगे तो यहां पर आप एक और छोटी प्लास्टिक शीट चाहिए और इसको भी मैंने ग्रीस कर लिया है अब इस लोई के ऊपर हम इसे रखेंगे थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे अपने हाथ से देन फिर हमें चाहिए होगी एक प् प्रेस करना है ताकि एकदम पतला पापड़ बने हमारा अब इसको हम एक समान करने के लिए थोड़ा सा उंगली से हम इसको फैला देंगे तो फैलाना थोड़ा कियरफुली है अच्छे से फैलाएंगे और इस बात का ध्यान रखीगा कि शेट ना बिगड़ जाए थोड़ आराम से फैलाएं तो मैंने इससे फैला लिया और यह सकते है साइस थोड़ा सा बड़ा हो गया सब तरफ से एक समान है और अब इससे हम छुटाएंगे तो पन्यी ग्रीश्ती आराम से छुटेगा इसलिए यह देशके बहुत ही आराम से छुट गया और हमारा एक्दम बने हैं बहुत ही अच्छे से बने हैं अब इसको हमें सुखाना है तो दो दिन की कड़ी दूप में हम इसको सुखाएंगे और फिर एक दम यह बढ़िया हमारे बिल्कुल पर्फेक्ट आलो के पापड बनके रेडी हो जाए तो लीजिए टूडे हो चुके हैं इसको दूप लग चुकी है और बहुत ही बढ़िया बने हो और मैंने एक दिन की दूप के बाद इसे पलग भी लिया था क्योंकि अगर यह बिल्कुल सूप जाता पन्नी पे तो फिर चिपक जाता हो और फिर छुटने में थोड़ी प्रॉब्लम लाती लेकिन अगर आप उस पे तेल ल जैसे मैंने आपको पैटन बताया है तो यह बिल्कुल भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी चुटाने में तो अभी मैं बताती हूँ कित्ते क्रिस्पी बने बहुत ही ज्याद अच्छे भी है यह एक्दम क्रिस्पी वाला इसका टेक्च्चर आया यह देखिए आपको अ अच्छे जिल्दी जाते हैं तो आप बहुत हीट नहीं करिए एकदम बहुत श्मोग वाला थोड़ा सभी च्छे करिएगा और फिर आप इसमें एक एक करकर आप डाले गा तो एके करके आप यह दूद्र हम इसमें पापर डालेंगे और इसको प्रेस करते हूए चिंपे च जैसे ही एकदम वाइट कलर में हो जाए तो आप इसे निकाल लीजिए और इसी दूसरे डालिए और फ्राय कर लीजिए थोड़ा से इसको राउंड राउंड जब आप करेंगे चिम्टे से तो यह थोड़ा अच्छा फ्राय हो जाएगा सब तरफ से यह लीजिए हमारे आलू क्या होता है कभी कबार जब आलू के पापड़ फ्राय करते हैं तो उसका कलर रेड पर जाता है लेकिन जो मैंने आपके तरीका बिताया अगर आप उससे बनाएंगे ना तो आपके आलू के पापड़ इसे बनेंगे बहुत ही अच्छे और मैं बताते हूं आपको एक मज़े से यालू के पापड़ बनाएं तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मज़ बूलिए और करें रोफिताईगा आप नहों को मज़ा आया या नहीं अना अलू के पापड़ को बनाने में और नीचे जाके चैनल को सब्स्क्राब करना तो बिलक